1940 से लेके 45 तक यह सभी सिक्के बॉम्बे मिंट द्वारा जारी किए जाते थे। स्केर्स कॉइन की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन सिर्फ दो मिंट के, या तो हैदराबाद हो या फिर कलकत्ता हो, या साईं या राम या 786, 214, इस तरीके का कोई कॉम्बिनेशन उसमें बैठ रहा है। उसकी कीमत अगर बेस प्राइस एक हज़ार रुपये है और आपको उसके चार हज़ार रुपये भी मिल रहे हैं अभी, तो मेरी नज़र में ये घाटे का सौदा है। सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है raj gyanee और आप देख रहे हैं देश का सबसे भरोसेमंद, विश्वसनीय, सच्चाई और ईमानदारी में नंबर एक, विश्व भर में ख्याति प्राप्त thecurrencypedia. एक बार फिर से दिल से स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी करेंसी की दुनिया thecurrencypedia पर। दोस्तों, आज का यह वीडियो है asktcp100। जी हाँ दोस्तों, asktcp का शतक लग गया आज के iss video से। आपके द्वारा दिए जा रहे असीम प्यार के लिए हम आपके तहे दिल से आभारी हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आइए आज का यह asktcp शुरू करते हैं। लॉटरी द्वारा सबसे पहला सवाल निकल कर आया है छत्तीसगढ़ से गजेंद्र राठौर जी का। ये लिखते हैं, मेरे पास One rupee India 1944 का चांदी का सिक्का है जिसके आगे जॉर्ज सिक्स किंग एम्पेरर लिखा हुआ है और किंग का फोटो भी है। प्लीज़ इस सिक्के के बारे में बताएं और कीमत भी बताएं। गजेंद्र राठौर जी, जॉर्ज सिक्स के जो सिक्के हैं 1940 से लेके 1945 तक हाफ सिल्वर में जारी किए गए थे। 1940 से लेके 45 तक यह सभी सिक्के बॉम्बे मिंट द्वारा जारी किए जाते थे, लेकिन 44 और 45 में यह सिक्के लाहौर मिंट ने भी जारी किए हैं। ऐसे सिक्के का वजन होता था 11.66 ग्राम, धातु सिल्वर होती थी 50%, साइज होता था 30.40 से 30.70 एम एम और शेप सर्कुलर, मध्य में One rupee India और मिंटिंग ईयर दिया रहता था। इस सिक्के के फ्रंट में किंग जॉर्ज का पोर्ट्रेट दिया रहता था और जॉर्ज सिक्स किंग एम्पेरर लिखा होता था। ऐसे सिक्कों का, चाहे वो किसी भी सन का हो, वर्तमान मार्केट प्राइस चार सौ रुपये के लगभग चल रहा है। लेकिन यदि 1944 और 45 लाहौर मिंट के सिक्के हैं आपके पास, तो उन सिक्कों के आपको 500 से थोड़े अधिक मिल सकते हैं।
लॉटरी द्वारा अगला सवाल निकल कर आया है आमोर सिंह जी का गुवाहाटी से। ये लिखते हैं, मेरा क्वेश्चन है हाफ पाइस 1889 विक्टोरिया एम्प्रेस का कॉइन है, प्लीज़ इसका वैल्यू जानना चाहता हूँ। आमोर सिंह जी और बाकी सभी भी जो हाफ पाइस कॉइन की वैल्यू जानना चाहते हैं, आप सभी को मैं बता दूं, हाफ पाई कॉइन्स जो है काफ़ी अच्छा कॉइन है, कलेक्टेबल है और आने वाले दिनों में ऐसे सभी सिक्कों की कीमत बढ़ने वाली है। वर्तमान में हाफ पाई कॉइन्स की कीमत लगभग हंड्रेड रुपी चल रही है, लेकिन आने वाले दिनों में कुछ एक सिक्के पाँच हज़ार रुपये से भी ऊपर में बिकने की संभावना है। तो यदि आपके पास हाफ पाई कॉइन है या फिर आपको कहीं अच्छी कंडीशन के यूएनसी कंडीशन के कॉइन मिलते हैं तो आप उन्हें लेकर कलेक्ट करें, क्योंकि ऐसे सिक्के भविष्य में बहुत अच्छा प्रॉफिट देंगे।
आप जानना चाहते हैं अपने सिक्कों की सही कीमत या फिर बेचना चाहते हैं, सीधे मुझसे बात करें फोन पर या फिर video calling. Talk to Raj Gyanee link पर क्लिक करें और बुक करें अपना कॉल अभी। और हाँ, फ्रॉड लोगों से सावधान। मेरी फोटो या thecurrencypedia से मिलते जुलते नाम वाले फेक चैनल और फेसबुक पेज वालों से सावधान रहें, बच कर रहें।
लॉटरी द्वारा अगला सवाल निकल कर आया है पवन कुमार व्यास जी का बीकानेर से। ये लिखते हैं, अगर किसी भी रुपए के नोट पर जैसे हंड्रेड रुपीज़ के सभी note last three digit same, जैसे triple one, triple two, triple three, triple four, ऐसे नोट सेव करें तो क्या ये अच्छे पैसे दिला सकते हैं? जी हाँ पवन कुमार जी, यदि आप इस तरीके के नोट जिसके लास्ट थ्री डिजिट सेम है, triple one, triple two, triple three या इसी तरीके के, तो इस टाइप के सभी यूएनसी कंडीशन वाले नोट आपको भविष्य में अच्छे पैसे दिला सकते हैं। लॉटरी द्वारा अगला सवाल निकल कर आया है अपर्णा डालवी जी का। इन्होंने लिखा है, मेरे पास 50 पैसे, उसके पीछे इंडिया का फ्लैग है, दो कॉइन हैं 2002 और 1997 के, कॉइन की वैल्यू क्या है? अपर्णा डालवी जी, आपने लिखा है 50 पैसे के सिक्के इंडिया के फ्लैग वाले, तो वो इंडिया का फ्लैग नहीं, शायद आप लिखना चाह रहे होंगे इंडिया के मैप वाले। तो 50 पैसे के जो इंडिया के मैप वाले ऐसे सिक्के जारी किए गए थे, यह सिक्के 1988 से 2007 तक फेरेटिक स्टेनलेस स्टील की धातु में जारी किए गए थे। इनका वजन होता था 3.79 ग्राम, साइज होता था 22 mm और शेप सर्कुलर।
1988 से 2007 तक जारी किए गए ये ज़्यादातर सिक्के कॉमन कॉइन की कैटेगरी में आते हैं। ऐसे सिक्कों का वर्तमान मार्केट प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है। सभी सिक्के लगभग सौ रुपये से कम कीमत रखते हैं यदि वह स्केयर्स हों तो। दो सिक्के ऐसे हैं जो रेयर हैं, जैसे 1993 बॉम्बे और हैदराबाद मिंट के 50 पैसे के ऐसे सिक्के आज की तारीख में रेयर कॉइन की कैटेगरी में शामिल हो गए हैं। उन सिक्कों का रेट लगभग पाँच सौ रुपये है। बाकी सभी सिक्के कॉमन रेट में यूएनसी कंडीशन के होते हैं तो दो, तीन, चार रुपये या पाँच रुपये की कीमत रखते हैं। आपने जो 1997 और 2002 के कॉइन के बारे में पूछा है, उसमें से 1997 स्केयर्स कॉइन की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन सिर्फ दो मिनट के, या तो हैदराबाद हो या फिर कलकत्ता हो। इसके अलावा बॉम्बे और नोएडा वाले 1997 के सिक्के कॉमन कॉइन की कैटेगरी में आते हैं और उनकी कीमत है लगभग एक रुपये से पाँच रुपये तक। इस वीडियो का आखिरी सवाल जो लॉटरी द्वारा निकलकर सामने आया है वो हमारे thecurrencypedia चैनल के मेंबर का सवाल है। thecurrencypedia चैनल के मेंबर सरदार अमरीक सिंह जी लिखते हैं, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सर जी, क्या आप बता सकते हैं शालीमार टेन रुपीज़ नोट की कीमत क्या है? Governor C Rangarajan, C inset U prefix. What is the value of this note? In book the price is fifty rupees, so please tell me that is the price now in 23 in December. This price increase or not? I have purchased 8 bundle in 30,000. क्या ये सही रेट है? प्लीज़ टेल मी सर। आपका आज्ञाकारी अमरीक सिंह। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। अमरीक सिंह जी, सबसे पहले तो आपको बधाई कि आपको Shalimar Garden के आठ बंडल एक साथ मिल गए। हर एक बंडल की कीमत तय होती है उसकी कंडीशन पर या फिर उसके जो नंबर हैं वो सीक्वेंस में किस तरीके से हैं। क्या कोई ऐसा खास नंबर है, कोई ऐसा बर्थडे नंबर हो रहा है या साईं या राम या सात सौ छियासी, दो सौ चौदह, इस तरीके का कोई कॉम्बिनेशन उसमें बैठ रहा है तो तो बहुत ही अच्छी बात है, आपने ये पैकेट सस्ते में ले लिए। लेकिन यदि ऐसी कोई विशेषता नहीं है और कॉमन बंडल हैं, कॉमन पैकेट हैं, तो मेरी नज़र में ऐसे आठ बंडल की कीमत होना चाहिए अधिकतम चौबीस हज़ार रुपये। लेकिन कोई बात नहीं, आप देखिए उसमें कोई ख़ास नंबर होगा या कुछ होगा, और नहीं भी तो रेट चौबीस हज़ार ज़रूर है। लेकिन अगर आप कभी पच्चीस हज़ार रुपये लेके भी ढूंढने निकलेंगे तो हो सकता है आपको काफ़ी समय लग जाए और आप उनको ढूंढ नहीं पाएँ, आपको वो मिल नहीं पाए। पुराने नोट हैं, Shalimar Garden हैं, अच्छे नोट हैं, आप इन्हें रखें। आज भले थोड़े महंगे ख़रीदे आपने, लेकिन आगे जाके आपको ज़रूर फ़ायदा देंगे।
आप सभी दर्शकों से भी मैं कहना चाहूँगा, जितने भी Shalimar Garden के नोट हैं, दस रुपये के पुराने वाले नोट हैं, उन सभी को ज़रूर संभाल कर रखना है। थोड़े पैसों की लालच में अभी उनको सेल नहीं करना है कि आपको दस रुपये की जगह अगर तीस रुपये मिल रहे हैं, चालीस रुपये मिल रहे हैं तो आपने सेल कर दिया, ऐसा नहीं करना है। आपके पास जो एक पैकेट है उसकी कीमत अगर बेस प्राइस एक हज़ार रुपये है और आपको उसके चार हज़ार रुपये भी मिल रहे हैं अभी, तो मेरी नज़र में ये घाटे का सौदा है। आप ऐसे सभी पैकेट्स को संभाल के रखें, आने वाले दो चार या पाँच साल बाद इनकी कीमत डबल से ज़्यादा हो जाएगी। वैसे Shalimar Garden में जो सी इंसेट का नोट है उसकी बुक प्राइस है चालीस रुपये, तो उस हिसाब से बत्तीस हज़ार रुपये बुक प्राइस होती है। आपने तीस हज़ार में लिए हैं तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट है और भविष्य की नज़र से देखा जाए तो तीस हज़ार रुपये का फ़ायदा है, क्योंकि आने वाले दिनों में ये नोट डबल से भी ज़्यादा में जाएंगे। तो मैं वही निवेदन कर रहा था आप सभी से कि जिनके पास भी ऐसे पुराने नोट हैं, थोड़े पैसों की लालच में अभी उनको सेल ना करें। आने वाले दो चार पाँच सालों में इनके रेट काफ़ी बढ़ेंगे। उस टाइम पे यदि आप इन नोटों को सेल करेंगे तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। दोस्तों, बस पाँच दिनों बाद दिल्ली में एक विशाल कॉइन एग्जीबिशन का आयोजन हो रहा है, तो आप ज़रूर आइए। डेट आपको बता दी है, एक बार पुनः याद दिला दूं, एक, दो और तीन दिसंबर को दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में। हम भी आ रहे हैं, आप भी आ जाइए, मिलते हैं और बातें करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। बहुत ही जल्द हम फिर मिलते हैं एक नए रोचक, अद्भुत और ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, आपके अपनों के लिए, हमारे लिए, देश के लिए और दुनिया के लिए। और हाँ, मुस्कुराते रहिएगा, क्योंकि आप कैमरे की नज़र में हैं और ईश्वर आपको देख रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।